Hello doston, स्वागत है आपका एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों, जैसा कि भाई मैंने अपनी पिछली वीडियोस में कहा है कि भाई हम उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल के ऊपर भाई एक भी वीडियो बनाने का मन नहीं है मेरा। जिस हिसाब से इन लोगों की हरकतें हैं और जिस तरीके से भाई इनका स्लो जो काम है ना, वो मेरे को बहुत ज़्यादा ही एक तरीके से मेरे अंदर क्या कहते हैं ना, गुस्सा दिलाने वाला काम करता है। मैं मतलब बता नहीं सकता कि भाई इनकी वजह से कितने सारे स्टूडेंट जो हैं भाई वो परेशान हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी एक भाई एक नया केस जो है भाई वो मेरे सामने आ रहा है निकल के, और इस केस के बारे में मैं चाहता हूँ कि भाई आप लोगों को भी अच्छे से पता लग जाए और इन जो केस है जो मैं अभी आपको बताऊंगा भाई इनमें कैसे धांधली हो रही है ना खूब सारी, वो आपको भाई इस वीडियो में पता लग जाए। तो दोस्तों वो जो केस है वो कुछ ऐसा है कि मान लो एक कोई कॉलेज वगैरह है, ठीक है, वो क्या कर रहा है कि वो अपने कॉलेज से डी फार्मा बी फार्मा वगैरह करा रहा है, ठीक है, और वहाँ पे जो स्टूडेंट वगैरह पढ़ रहे हैं, जब उनको भाई कॉलेज से डिप्लोमा वगैरह या जो डिग्री है वो मिल जाती है, तब कॉलेज वाले जो हैं वो उन स्टूडेंट से कुछ पैसे की भाई डिमांड करते हैं कि आप इतना पैसा दो, हम आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में या किसी अदर स्टेट काउंसिल में करा देंगे, अगर आप हमको पैसे देते हो तो बहुत ही जल्दी हम आपको करा देंगे। तो भाई मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा है कि ऐसा हो कैसे सकता है भाई, कोई कॉलेज कैसे करवा देगा। तो भाई एक बात मैं आपको और क्लियर कर दूं कि भाई ऐसा इन मामलों में मत पड़ना, इन चक्करों में मत पड़ना, क्योंकि कोई भी कॉलेज वगैरह आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में नहीं करा सकता। वो टोटली टोटली काउंसिल के ऊपर है भाई। आप क्या करते हो, आपका काम सिर्फ इतना है कि आपका डिग्री या डिप्लोमा जो भी आपको मिल जाए, सीधे आप भाई जो स्टेट फार्मेसी काउंसिल है आपकी उसके पोर्टल पर चले जाओ भाई, वहाँ अप्लाई कर दो और आगे का काम आपका जो है वो काउंसिल देख लेगी। लेकिन यहाँ पर जो कॉलेजेस हैं वो कह रहे हैं कि भाई हमें पंद्रह हज़ार रुपये, हमें बीस हज़ार रुपये दो, हम आपका रजिस्ट्रेशन करवा देंगे। तो भाई इन चक्करों में मत पड़ना। और आज मेरे पास दो से तीन प्रूफ ऐसे हैं, आज से दो तीन गवाह मेरे पास ऐसे हैं जो भाई मैं आपको बता दूंगा अभी के अभी कि भाई पंद्रह बीस हज़ार रुपये लेके भी आज उनको एक से डेढ़ साल होने को आ रहे हैं और भाई उनका पैसा एक तरीके से पूरा डूब गया है, एक भी रुपये नहीं मिला है, कॉल उठानी बंद कर दी है। क्योंकि भाई आपको एक नॉर्मल सी बात मैं बताता हूँ दोस्तों, आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कब करते हो? भाई आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई तब करते हो जब आपको डिग्री डिप्लोमा मिल जाता है और आपका उस कॉलेज से जो वास्ता है वो ख़त्म हो जाता है। फिर आप क्या करते हो, आप कॉल करोगे, भाई आपने पैसे दे दिए पंद्रह बीस हज़ार रुपये, आप कॉल करोगे, आप मैसेज करोगे, आप कांटेक्ट करने की कोशिश करोगे, भाई अब तो आपकी कोई वो ही नहीं रह गई ना कि आप किस हैसियत से भाई वहाँ जाओगे। अब आपको वो कह देंगे, आपको दिन भर वो यही बोलेंगे कि काम चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है, आपका काम हो रहा है, बस यही बोलेंगे। एक डेढ़ साल आपको ऐसे घुमाएंगे और उसके बाद फिर दो तीन दो तीन साल के बाद भाई काउंसिल अपने आप ही आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो दे देता है, ठीक है। इसमें उनका कोई भी यहाँ पर कॉलेज का कोई सोर्स वगैरह नहीं होता कि वो आपका रजिस्ट्रेशन करवा देंगे। देखो ये बात हो गई भाई पहला जो स्कैम या Fraud एक तरीके से कॉलेज वाले अपने लेवल पर कर रहे हैं, इस चीज़ को भाई बहुत अच्छे से समझ जाओ। और देखो दूसरा केस जो है भाई वो मैं अभी आपको और बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट मेरे पास भाई कंप्लेंट ये कर रहे हैं कि सर हमने एक एजेंट वगैरह कोई है भाई, मेरे को ऐसा नाम वगैरह नहीं पता है, किसी भी एजेंट, मतलब एजेंट तो भाई उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, इतने मिल जाएंगे कि आप काउंट, काउंटिंग ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। वो कह रहे हैं कि किसी ने उनसे पंद्रह हज़ार रुपये लिए हैं, किसी ने उनसे सोलह हज़ार रुपये लिए हैं, बीस हज़ार रुपये लिए हैं काम करवाने के, रजिस्ट्रेशन दिलवाने के, एक महीने में, दो महीने में। और भाई विश्वास मानो उनका रजिस्ट्रेशन का कोई अता पता नहीं है, उन एजेंट का कोई अता पता नहीं है कि भाई वो एजेंट पैसे लेके गए कहाँ। और फिर स्टूडेंट मेरे को कॉल करते हैं, मेरे को मैसेज करते हैं और, और ऊपर से एक तरीके से वो मेरे को ही थोड़ा सा परेशान करते हैं। मैं इस तरीके से कहना चाहूँगा, क्योंकि भाई देखो एक बात बताओ, आपने एजेंट को पैसा दिया, आप उस एजेंट को जानते नहीं हो, आप किस बेस पे आप पैसे दे सकते हो, फिर उसके बाद आप मेरा ही दिमाग ख़राब करते हो। तो भाई ये तो बहुत हद तक गलत है ना, क्यों आपने पैसा मेरे से तो पूछ के दिया नहीं भाई किसी को, तो मैं उसमें फिर कैसे हेल्प कर पाऊँगा। जब मैं कहता हूँ कि मैं भाई हेल्प कर सकता हूँ आपकी, किस बेस पे, आप मेरे को मैसेज करो, आप मेरे को कॉल करो, मैंने नंबर दे रखा है, व्हाट्सएप मैसेज, व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, हर चीज़ दे रखी है कि भाई कोई दिक्कत है, मैं आपको पाँच से छः सोल्यूशन बताऊंगा कि भाई रजिस्ट्रेशन कैसे आएगा कैसे नहीं आएगा। आप लोगों को वो तो सुनना है नहीं, तो भाई फिर बाद में जब आपके पैसे डूब जाते हैं तो भाई फिर उसमें मैं क्या कर सकता हूँ। ये बात हो गई आपकी दूसरी। और अब भी सतर्क हो जाओ, ये कॉलेज वाले स्कैम से बचो और ये एजेंट वाले स्कैम से बचो, क्योंकि भाई इसमें कुछ नहीं होना है, इसमें आ-, आपका टोटली पैसा डूबना है। जितनी जल्दी आप बात को समझ जाओ उतनी जल्दी समझ जाओ। माना कि काउंसिल यहाँ पर देखो बहुत ज़्यादा काम को लेट कर रहा है, इतनी ज़्यादा लेट कर रहा है हद से ज़्यादा कि दो हज़ार बाईस के रजिस्ट्रेशन है, अभी तक दो हज़ार चौबीस में नहीं आ रहा है। मानता हूँ कि स्टूडेंट बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा है, स्टूडेंट के फ्यूचर का सवाल है, सब कुछ मानता हूँ मैं, लेकिन आप यहाँ पर जो गलत तरीका है वो तो मत अपनाओ। किसी को पंद्रह हज़ार रुपये तो मत दो, किसी को बीस हज़ार रुपये तो मत दो। भाई ये किस बेस पे दे रहे हो आप पैसे? आपका सारा पैसा डूबेगा। उसके बाद इसमें भाई ना तो मैं दिलवा पाऊंगा, ना भाई काउंसिल का कोई मेंबर देगा। लेने के बाद भी भाई वो मना कर देगा कि भाई उनने पैसे लिए हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से बचो। आपको रजिस्ट्रेशन मंगाना है, आप बेशक काउंसिल जाओ, काउंसिल के जो एम्प्लॉय हैं उनसे बात करो कि भाई हमारा क्यों नहीं आ रहा है, उनसे पूछो डॉक्यूमेंट में क्या दिक्कत है, क्यों नहीं आ रहा है, वो आपको टाइम बताएंगे, उस टाइम तक का आपको वेट करो। और दूसरा भाई मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि एजेंट वगैरह काम नहीं करते हैं। और देखो यहाँ पर मैं किसी भी एजेंट को सपोर्ट नहीं करता हूँ, क्योंकि भाई एक तरीके से बहुत ही बड़ी धांधलेबाजी भी हो रही है ये एजेंट के ही मामले में। तो भाई देखो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनके मैसेज भाई आते हैं मेरे पास कि सर हमने बीस दिन में कराया, हमने बीस पच्चीस दिन में कराया। तो भाई आपने कराया, आपने अच्छी बात है, आप किसी की नज़रों में भी नहीं आए, भाई आपने काम करा लिया, अच्छी बात है। तो भाई यहाँ पर आप बच गए हो तो इससे क्या हुआ, आपका ही फ़ायदा हुआ है कि भाई आप आगे अपने उस लाइसेंस को या अपने रजिस्ट्रेशन को भाई फर्दर आप आगे काम में ले सकते हो। तो यही है कि भाई अगर आप कराओ तो किसी की नज़रों में फिर मत आओ। भाई देखो मैं इस चैनल पर साफ सीधी बातें बोलता हूँ, कोई भी यहाँ पर उल्टी पुल्टी छिपा के या ऐसे करके कोई भी बात नहीं बोलता हूँ। भाई अगर आपकी मर्जी है आप काउंसिल जाओ, आपको कोई मिले आप काम करवाओ, ठीक है, नज़रों में मत आओ, बच जाओगे। दूसरी बात ये हो गई। और जिस दिन नज़रों में आ जाओगे भाई उस दिन नप जाओगे, ये भी पक्का है। तो भाई इन सारे Fraud से जितना हो सके बचो। सोल्यूशन है मेरे पास तो मेरे पास आओ, मैं बताऊंगा भाई काउंसिल कैसे जाना है, काउंसिल में किस डॉक्यूमेंट को लेके जाओ, क्या वहाँ पर पूछेंगे, क्या प्रोसेस होगी, क्यों नहीं आ रहा है, ये सब मैं आपको बताऊंगा भाई, कैसे आएगा कैसे नहीं आएगा। बस तुम मेरे को कांटेक्ट तो करो कम से कम, यूँ परेशान रहने से कुछ नहीं होगा। और आपको इस चैनल के अलावा भाई मुझे नहीं लगता किसी भी चैनल पर आपको इस तरीके की और इन्फॉर्मेशन मिलती होगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस आपको Scams, जो Fraud वगैरह चल रहे हैं कॉलेज लेवल पर, एजेंट लेवल पर, इन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो भाई जितना हो सके इन चीज़ों से बच के रहो, और ठीक है, और किसी अगर काम ही कराना तो किसी जेन्युइन पर्सन को ढूंढो जो सच में आपकी कोई हेल्प करना चाहे। तो दोस्तों यही सब आपको इस वीडियो में बताना। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।